दोस्तों अगर आपको एक्षन, थ्रीलर और सस्पेंस से भरी मूवी देखना पसंद है तो आपने जौन विक मूवी सिरीज जरूर ही देखी होगी इस मूवी की स्टोरी के साथ ही इसके सारे एक्षन सीन्स भी काबिलिये तारीफ हैं इस मूवी में लीड एक्टर के तौर पर काम किया है हॉलिवुड के वन आप दी बेस्ट एक्टर में से एक प्यानू रिवस ने जिन्होंने इससे पहले दी मैट्रिक सिरीज में भी काम किया हुआ है दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं आपको जौन वीक मूवी सिरीज के आल चेप्टर्स के बॉक्स ओफिस कलेक्शन के बारे में बताऊंगा पर अगर आपको वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक और सेयर करने के साथ हमारे चैनल आमी डाकूमेंटरी को सब्सक्राइब जरूर करिएगा दोस्तों जौन वीक सिरीज में पहली मूवी आई थी साल 2014 में इस मूवी में हमें दिखाया जाता है कि कैसे काम से रिटायर हो चुका जौन वीक अपने कार चोरी और अपने कुत्ते के मौत का बदला एक खतरनाक गेंग्स्टर से अकेले लेता है इस मूवी का बज़ट था 20 से 30 मिलियन हुएश डॉलर और इस मूवी ने कमाये थे 86 मिलियन हुएश डॉलर इंडियन करंसी के हिसाब से इस मूवी का बज़ट था 140 करोड से 210 करोड रूपए और इस मूवी ने कमाये थे 602 करोड रूपए इसके बाद साल 2017 में इस मुवी का चेप्टर 2 आता है जिसमें हमें देखने को मिलता है कि जॉन्वी कैसे एक दोस्त के वादे को पूरा करता है और बाद में वो दोस्त जॉन्वी को मारने के लिए बोली लगा देता है और जॉन्वी किसी तरह बचता है और लाश्ट में उस दोस्त को मार देता है और हो जाता है X-Communicado इस मुवी का बज़ट था 14 मिलियन US डॉलर और इस मुवी ने कमाये थे 117, 1.5 मिलियन US डॉलर इंडियन करनसी के हिसाफ से इस मुवी का बज़ट था 280 करोडो रुपय और इस मुवी ने कमाये थे बारा सो करोडो रुपए जॉन वीक के एक्स कम्यूनिकाडो होने के बाद इस मुवी का क्रेज और भी ज्यादा लोगों के बीच बढ़ गया और फाइनेली स्टाल 2019 में आई जॉन वीक चैप्टर 3 इस मुवी में हमें देखने को मिलता है कि कैसे जॉन वीक अपनी जान को बचाता है और फिर से नॉर्मल जिन्दगी की तलास में हाई टेबल से जुड़े कई अहम लोगों से मिलता है पर लाश्ट में जॉन वीक को उसका सबसे करीबी दोस्त जो उसे चैप्टर 2 में भागने के लिए एक घंटे का वक्त देता है वो उसे धोखा दे देता है और उसे गोली मार देता है पर जॉन वीक को उसका एक पुराना दोस्त बचा लेता है इस मुवी का बजट था 75 मिलियन हुएस डॉलर और इस मुवी ने कमाय थे 326.7 मिलियन हुएस डॉलर इंडियन करंसी के हिसाब से इस मुवी का बजट था 525 करोड़ रुपए और इस मुवी ने कमाय थे 287 करोड़ रुपए दोस्तों मैं तो जॉन वीक चेप्टर 4 के लिए काफी ज्यादा एकसाइटेड हूँ क्या आप भी उतने ही एकसाइटेड हैं या हमें कमेंट करके जरूर बताएं मिलते हैं दोस्तों अगली वीडियो में